सबसे पहले आप सभी को मेरा सादर प्रणाम। बाल दिवस के इस शुभ अवसर पर आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। यह हमारा सौभाग्य है कि भारतवर्ष में 14 नवंबर को विशेष रूप से बाल दिवस मनाया जाता है। इस विशेष दिन पर देश भर के स्कूल विभिन्न कार्यक्रम जैसे नाटक, भाषण, फैंसी ड्रेस प्रतियोगिता आदि का आयोजन करते हैं। बाल दिवस वह समय होता है जब हम भारत के लोगों में बच्चों के अधिकारों और सुविधाओं के प्रति जागरूकता लाने का प्रयास करते हैं। बच्चे देश का भविष्य होते हैं और उन्हें आत्मनिर्भर होने तक प्रेम और देखभाल की काफ़ी आवश्यकता होती है। बाल दिवस का उत्सव हर किसी में बच्चों की सुरक्षा की जागरूकता लाने और देश भविष्य उज्जवल करने के लिए मनाया जाता है। हमारे देश में बच्चों को काफ़ी ज़्यादा समय तक मजदूरी के बदले में काफ़ी कम धनराशि प्रदान की जाती है, जो एक तरह से उनका शोषण करने के समान है। उनमें से कई के पास या तो पढ़ाई की सुविधा नहीं है या फिर अपने परिवार के भरण पोषण के लिए मजदूरी करने के कारण वह पढ़ नहीं पाते हैं। हमें उनका स्तर ऊंचा करने की आवश्यकता है, जो कि तभी संभव है जब हम सब भारतीय मिलकर अपनी जिम्मेदारियों को समझें। यह बच्चे हमारे समाज के बहुमूल्य धरोहर होने के साथ ही हमारे देश के भविष्य भी हैं। आप सभी अपनी पुरानी किताबें और पढ़ाई की वस्तुएं ज़रूरतमंद बच्चों को दान करके इस कार्य में अपना सहयोग देने में महत्वपूर्ण योगदान दे सकते हैं। तो आइए साथ मिलकर ज़रूरतमंद बच्चों की मदद करने का संकल्प लें और बाल दिवस के सच्चे अर्थ का सार्थक करें। धन्यवाद।